Hello Everyone, स्वागर थे आप सभी लोग का, आज के session में आज यहाँ पे देखते हैं कि compound interest आज का topic है, इस से पहले मैंने आपसे simple interest discuss किया था जैसे कि बात करें, simple interest part 1, part 2, क्या होता है simple interest और क्या होता है compound interest वो हम आपे देखते हैं, चलिए आई देखते हैं यहाँ पर क्या है compound interest, तो SI और CI की बात करें, तो SI क्या होता है, एक बार interest लग गया, वो हर साल क्या रहता है, जैसे माल लेते हैं कि 100 rupees है, क्या है 100 rupees, प्रिंस्पल है, अगर first year और second year की बात करें और third year की बात करें, तो आपको पता होगा माल लेते हैं कि ये है 10 percent rate of interest 10% क्या है rate of interest है जब 100 का 10 निकालेंगे तो simple interest 10 रूपीज होगा second year भी 10 रूपीज होगा third year भी 10 रूपीज होगा इसका मतलब क्या हुआ कि एक बार interest लग जाता है वो हर साल क्या रहता है सीम रहता है समझ में आया अब compound interest क्या होता है compound interest की बात करें तो 100 का 10 परसंट 10 रूपीज तो होता है लेकिन second year में क्या होता है interest पर interest लगता है इसका मतलब क्या हुआ 10 का 10 परसंट क्या होगा एक रूपए तो एक रूपए आपको और मिलेगा यानि हो जाएगा 11 रूपए बात सुन में आगई 11 रूपीज ऐसे इस third year की बात करें तो 11 रूपीज मिल गया है वो तो होगा ही होगा लेकिन 11 का 10 परसंट और लगेगा इसका मतलब क्या होगा 11 का 10 परसंट कितना होता है 1.1 तो 1.1 एट करेंगे तो यह हो जाएगा 12.1 हो जाएगा बात सुन में आई अब 3 साल के बाद अगर हम compare करें तो simple interest तो हो गया 30 रूपए है लेकिन compound interest की बात करें तो यह हो जाता है 33.1 अब देखेंगे कि जैसे यही कहा जाता है कि money का investment ऐसी जहां किया जाए जहाँ पर compound interest मिलता हो इसे क्या होता है कि आपको जो interest मिलेगा वो ज्यादा मिलेगा compare to simple यह 30 में मिलना 3 सां के बाद और यह मिलेगा आपको 33.1 यही क्या होता है दोनों में difference होता है और difference की बात करें तो यह difference होता है 3.1 बात सन्व आ गई इसका मतलब क्या हुआ कि compound interest क्या होता है interest per interest compound interest और simple interest तो simple ही है एक बार interest लग क्या हर साल क्या रहेगा same रहेगा तो I hope आपको ये बात समझ में आ गए होगी तो चलते हैं जल्दी से जो question पूछे जाते हैं उस पर discuss करते हैं लेकिन उससे पहले आप यहां पे देख लीजिए कि compound interest की definition क्या होती है what is compound interest यानि interest पर interest होता है compound interest ठीक है इतनी बात समन में आगे simple interest की बात करें तो simple interest क्या होता है principle पे लगता है यह आपको पता है compound भी principle पे ही लगता है ठीक है चलिए start करते हैं यहां पे दिखते है formula की बात करें तो पहले simple interest का formula आपको पता है PRT by 100 यह मैंने आपको simple interest चपता भी पढ़ाए था तो वहां पे discuss किया रहा है तो आईसाई कोई to PRT by 100 है और इसकी technique भी है मैंने आपसे discuss किया था ठीक है और बात करते है amount तो amount क्या होता है कि amount में principal और interest दोनों added होता है यानि interest add करते है तो वह जाता है amount इसको कहते है हिंदी में मिश्रधन बात सुन में आगई तो आप देखेंगे यहाँ पर यह formula है यह भी मैंने आपसे discuss किया था अब बात करते है compound interest तो compound interest का formula की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे यहाँ पर देखेंगे equal to होता है P 1 plus R by 100 होता है और यह होता है simple formula है जैसा कि आपको पता है अब CI की बात करें तो CI होता है A minus P अब A मतलब क्या होता है यह होता है आपका amount जिसे कहते है मिशुधन P होता है principal यानि कि मूल्धन R होता है rate rate of interest यह होता है time इसका मतलब क्या हुआ एन्वली होगा दो साल ठीक जो भी लगेगा वो एन्वली लगेगा ठीक है इतनी बात संग्या अब बात करते हाफ यरली में तो हाफ यरली अगर mode होता है half yearly mode मतलब छमाई दे हो जब half yearly mode होता है तो आपको पता है कि compound interest या simple interest एन्वली लगता है तो interest अगर half yearly mode पे होता है तो 6-6 महिने में pay करना है जब 6-6 महिने होगा आपको compare करें हम करें एन्वली से तो आप समझेंगे कि 6-6 महिने का मतलब क्या हुआ दो पार्ट में divide होगा औ जैनी इसको क्या करो rate को 2 से divide कर दो और जो भी time duration होता है इसका double कर दो बास होन भी आ गई है ठीक है ये concept बहुत जरूरी है क्योंकि आगे वाले इंजाम में अगर देखा जाए तो कुछ question इस base पर होते है quarterly की बात करें तो क्या होता है quarterly quarterly की बात करें तो आपको पता है 3 मही मतलब 3-3 महने का मतलब अगर हम 12 months से compare करें तो 3-3-3-3 4 part में divide होता है तो इसलिए जो भी rate of interest होता है उसको हम 4 से यहाँ पर क्या करते हैं divide और time की बात करेंगे तो time 4 part में divide होता है 3-3 मेने में 4 part में कटेगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा time duration को 4 से multiply ठीक है इतनी बात संव्यागी आप आगे दिख लेते हैं कि सीधे सीधे इसका फावला आप यहाँ पर दे सकते हैं यह पता ही आपको है compound interest equal to a p 1 plus r by 100 power n a क्या है total amount after year principle क्या है यह तो आपको बता है मुल current account हो चाहे जो भी account हो saving में ही माल लेते हैं आपने deposit जो money किया तो इसका मतलब जो money deposit किया वो आपका मुल धन है ठीक है principle है बैंक वाले आपको क्या करेंगे जो भी rate of interest लग रहा होगा वो interest आपको देंगे तो principle और interest मिलके जब आपको return मिलता है तो इसका मतलब वो amount है इसका म भी तो अब यहाँ पर देख सकते हैं यह value पूरा formula दिया हुआ है लेकिन जरूरी नहीं है कि हम आपको इस formula से ही solve करें method कुछ भी होता है compound interest निकालने का method होता है जो trick होती है वो हम आप से discuss करेंगे ठीक है तो आप देख लिए आप यह जल्दी से दिखा जाए तो पहले सव देखे आप formula से करिए और चाहें interest पर interest निकाल के calculate कर लिए और एक method होता है जो आपको बताएंगे बहुत ही बढ़िया सा trick coding वाला है ठीक है तो फिलाल पहले हम लोग यहाँ पे सिखते हैं कि slab method क्या है ठीक है slab method के recording हम लोग पहले देखते हैं कि principle क्या यहाँ पर 5000 कितने साल रेट आप इंट्रेस है 10% निकालना है तो आप देखो slab जैसे कि bank में देखते हैं बैंक में जैसे इंट्री करते हैं तो एक बोर्ड बना होता है कि customer को सीधे सीधे पता चल जाए कि आप जो जो investment कर रहे हैं तो interest कितना कितना मिलना है उसका बनता है slab कि आप second year में करेंगे त इंट्रेस वाला दिखा देंगे portion ठीक है पार्ड उसमें दिखाई देगा first year के लिए तना दो साल के लिए तना तो वो उसी according आपको slab method के according बताते हैं कैसे solve करना है अब देखे 5000 है ठीक है three year है और rate of interest कितना है 10 जब three year का होता है तो slab method में देखो क्या करो पहले one two three दो साल के इंट्रेस पर इंट्रेस यहां पर दो लाइन तीन साल के लिए तो यहाँ पर देखो एक दो तीन चार ठीक है यारी वन लाइन फिर टू लाइन फिर सीधे सीधे चाल लाइन ठीक है आप समझे यहां पर अगर simple interest होता है तो 5000 का 10% कितना होता है 500 रुपए तो 500 रुपए 500 500 500 ठीक है यारी अगर यह simple होता तो 5000 का 10% 500 500 500 ठीक है यह simple हो गया लेकिन है क्या compound तो interest इस पर ओल लगेगा देखो 5500 है ही लेकिन इस 500 का 10% और लगेगा तो यह क्या हो जाएगा 50 रुपए लगेगा ठीक है अब बात करते हैं यहां पर देखी है ठार्ड यर में देखी है यह 50 रुपए तो लगाई है तो थर्ड यर में क्या लगेगा 500 हो गई होगा इस पर लगेगा 50 इस पर लगेगा 10% वही 50 ठीक है लेकिन थर्ड यर में जो interest मिल ला है इसका 10% और लगेगा जो की होता यहां 5 रुपए अब देखो यह slab यहां पर clear हो गया ठीक है अब देखो यह एक साल दो साल तीन सील्, आप एड़ कर लो, तीन साल रही तो कितना हो गए प्हलें इसको एड़ करो, 1500 हो गया, यह हो गया, आपका 105 ठीक है यहाँ पर दिसकते हो, यह हो जाएगा 100, 1500, 155 हो जाएगा बस आप देखें यहाँ पर कितना हो गया, 1500 हो गया 3 और यह देखें, 1500 और यह 5 यानि कि 155 ठीक है, अब इसको आप add करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आंसर क्या हो जाएगा 1655 आजाएगा, कितना आजाएगा 1655, आंसर आपका यह हो जाएगा बासन में आ गई, यह है slam method इतनी बासन में आ गई, यह आपने सीख लिया slam method में कैसे करते हैं, ठीक है यह 1655 है, यहाँ पर साफ साफ लिख दे, कोई भरोसा नहीं आप लोग का देख लिजे 1655, ठीक है, अभी दूसरा method बताएंगे लेकिन इससे पहले आप एक और सवाल को ट्राई करिए फिर हम इसको दूसरा method भी ट्राई करके बताते हैं फिलाल यहाँ पर देख लेते हैं, इसका answer यहाँ पर क्या है समझ में आया, तो पहले slab method सीखते हैं, फिसके बाद दूसरी trick बताते हैं, ठीक है तो चलिए यहाँ भी देख लेते हैं, next इसको भी slab method से समझते हैं कि step के सवाल को slab method से कैसे solve किया जाता है ठीक है, तो देखें यहाँ पर same way है, 8000 रुपीज हो गया principle यानि मुल्धन और rate of interest कितना हो गया, 15% हो गया, ठीक है तीन साल के लिए निकालना है, same way है तो आप देखेंगे, देखेंगे, फर्स्ट यार, सेकेंड यार, थर्ड यार line भी आपको पता है, 3 year के लिए पहले 3 line, यह simple हो जाएगी ठीक है, compound के लिए एक यहाँ पर 2nd year के लिए, यहाँ पर 3 line और यानि कि 1 line, 2 line और 3 line, interest पर interest दिखाना है सबसे पहले दिखा जाए, 1st year में, 8000 का 15%, 8000 का 15%, कितना होता है 15 years आट, table तो आती, कि वो भी नहीं आती, देखो, 1200 होगा, ठीक है, अब 1200 रुपे लग जिया, तो 1200, 1200, 1200, यह आगे है ठीक है, 1200, 1200, 1200, लेकिन 2nd year में क्या है, 1200 तो है, लेकिन interest पर interest है, क्योंकि compound है तो इस 1200 का, 15% all लगेगा, तो आप 1200 का, 15% निकाल लो, यह कितना होता है, 15, यह होता है, सीधे-सीधे, 180 ठीक है, 100C, आप कहेंगे, आपने कैसे कर जिया, table आती है, 15 की भी multiply, सीधे break करके कर सकते हो, यह होगा, 150, यह इसका double, 30, add करो यह इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, 1200 को 15% को लिखते हैं, 3 by 20, ठीक है, कितना होता है, 3 by 20, तो इसको भी calculate करके लिख सकते हैं, बात सन्मिया आगे, तो अब आप देखें, यहाँ पर 180 हो गया, तो देखो यह 180 हो गई होगा, ठीक है, अब 3rd year में यह 180 हो गई होगा, मेरे निम समझ लो या तो इस पर इंट्रेस निकाल दो, ठीक है, 180 हो गई होगा, लेकिन इंट्रेस पर इंट्रेस है न, इंट्रेस पर इंट्रेस, ले रहें इंट्रेस न, धहान से देखिएगा, 180 का 180 तो होगा होगा, लेकिन इस 180 का 15% और लगेगा, तो 15% को उने बताया था, 3 by 20 कर लो इजी तरीके से या तो टेवल आती होगी कितना होगा 27 रुपय यह हो गया 180 का 3 by 20 करो टू थ्रीजा टू नाइन जा एटीन और नाइन थ्रीजा 27 ठीक है इतनी बासन में आगी अब आप देखी यहां पर कैसे किया जा रहा अब कर रहे कही लों कर पाते हैं यहां तक बैठे ओठे गए ठीक है अब देखाई दिया कुछ नहीं दिखाई दिया कुछ नहीं दिखाई दिया देखो इजा एटीन थ्रीजा 540 होता है नहीं 54 होता है अठारा त्याइं 54 और यह 27 एड करेंगे तो यह आ गया अब दोको यह हो गया 7 यह 6 यह 1 और यह 4 4167 आएगा तो आंसर दिखे क्या हो जाएगा 2 होगा इसका राइट दिखाई दिया यह 36 540 और 27 मिलके 567 ऐसे एड करना है ठीक है यहाँ पर देखी क्या है इजी इसलिए लग रहा है क्योंकि आपको यह कैलकुलेशन जो करना पढ़ रहा है इंट्रेस पेंटरस जनरल फॉर् ग्रण इह ति घर 2 साल 4 महेंने का निकालीए 2 साल 6 मंहें का देभ सालन दिया तो इस मैथर से आपको बहुत ही इजी हो जाएगा अब देखें यहाँ पर यह हो गया समझ में आ गया अब देखो हमने मैंने आपको बताया था कि पहले क्या सिखना है स्लैब मैथर सीखना है तो इसका answer क्या है 2 है यह पास 1 में आ गई तो एक सवाल और करते हैं try कम से कब मालूम तो हो जाए कि यहाँ पे slab method है कैसा फिर इसको फिर reverse gear लगाएंगे तो वहाँ पे दूसरा method बताएंगे जो coding होगी फिलाल यहाँ पे देखिए यह सवाल यहाँ पे दिखाएंगे देरा 12800 और 12.5 अब आप सोच रहोंगे sir अब क्या करेंगे तो 12.5 आ गया कैसे करेंगे ठीक है तो यहाँ पे देखो मैंने percentage की fraction value बता दिये यह topic आपने पहले पढ़ा भी है सीखा भी होगा ठीक है तो 12% यहाँ पे डारेट 12.5% नहीं निकालना यह 12.5% नहीं निकालना फंस जाओगे यह होता है 1 by 8 12.5% होता है सीधे सीधे 1 by 8 ठीक है अब आप यहाँ देखिए first year second year और यह हो गया third year यहाँ देखिए line तो पता है कि यह भूल गए one line के बाद क्या होगा two और इसके बाद क्या होगा तीन और यानि चार एक दो और चार एक का डबल तो दो का डबल चार ऐसे याद रखिए तीन साल के लिए अब देखो यहाँ पे क्या करना है one two eight double zero इसका one by eight यही तो निकालना है 12.5% कितना होता है one by eight 1600 ठीक है अब 1600 रुपए लग गया तो 1600 1600 पूरा लिखते चले जाओ कोई डाउट यहाँ तक कोई डाउट नहीं ना अब तो 1600 का second year में one by eight all लगेगा तो one by eight करना 12.5 भूल जाओ क्योंकि वह होता है इतना कितना इजी हो गया 200 रुपए आएगा अब यह 200 रुपए हो गया second year में थार्ड यह ओगा तो 1600 तो हो गई होगा यह 200 तो मिल गया है मिलेगा ही फिर interest पर interest compound interest यानि 200 होगा ही या तो आप ऐसे समय लो इसका one by eight 200 इसका one by eight 200 अब इसका one by eight all लगेगा जो interest लगा हुआ है ठीक है यह तो इस पे मिला है और यह इस पे मिला है अब इस पे भी तो मिलेगा जो 200 रुपए मिल गया है दूसरे साल में उसका भी one by eight मिलेगा कितना होता है बताओ one by eight 200 का one by eight कितना होता है 25 अब आपको यहाँ पर देखना इसको calculate करो इसमें कोई डाउट इंट्रेस परिंटेस या तो मेरे रिमेश समल लोगे 200 है 200 रहेगा यह 200 रहेगा इसका one eight ठीक है अब आप देखी यहाँ पर एड करी जल्दी से फटाफट इसको एड करते हैं कितना ही है तीन बार है 48 हंडिट होगा 16 three is a 48 होता है तो 48 हंडिट हो गया अब देखी यहाँ पर कितना यह 600 और यह 25 625 हो गया यह आ गया 5 यह हो गया 2 864 हुआ और 5425 आंसर क्या होगा 5425 यानि सेकेंड वाला आंसर होगा ठीक है तो देखो 12.5% के according भी slab method कैसे करते हैं यह हो गया आपका slab method के according ठीक है दिखाई दे क्लियर है नहीं आप है कोई doubt है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कोई doubt ही नहीं अच्छी बाप है चलिए अब देखते है next इसका आंसर तो मालूम यह है second वाला answer है तो हम लोग देखते है next क्या है इसी type के question को देखा जाए next दो साल तीन महिने के according अगर बताना है तो इसमें आपको बताएंगे कि coding के according कैसे करते हैं ठीक है अब देखें यहाँ पर सेम वही सवाल है 1 to 8 है लेकिन यहाँ पर आपको क्या समझाना है यहाँ पर बताना है कि 12.5 तो वही होता है 1 by 8 यह भी सेम है लेकिन यहाँ time duration घड़ गया है 2 साल 3 महने के निकालना है तो अग आपको क्या करना होगा सीदे सीदे तीन साल का दिकाल लो ठीक है 3 साल का कैसे करना है देखो सेम वहीं फरस्ट यहर सेकेंड यह थर्ड यह लाइन भी पता होगा 1 2 और कितना आई है 4 यह भी मालूम है कि 128 00 का 1 by 8 लगेगा जो की 1600 होता है कितना होता है 1600 निकाला था भी तो 1500 कुई डाउट 1600 16100 अगें इसका वन फाइन लगेगा तो यह होता है 200 तो यहां तो लगेगा है लेकिन इसप्टंप सो रुपए मिलेगा इसका 200 मिलेगा क्योंकि 1 बाइन दो सो ठीक है अब इस 200 का 1 बाइन पच्छी सर्पे मिलेगा यह तक समय यहत यहां तक लिया था नभ गया एक साल दो साल वाया है ठीक है इतनी पर सम्यागी एक साल दो साल तो मिल गया लेकिन जब यह होता है 3 by 12, एक साल में 12 महीन होते हैं, तो इसका कौन सा पार्ट है 1 by 4, तो इसका 1 by 4 लगेगा, अब 1 by 4 लगता है, तो आप देखी सब को add करके जो तीसरे साल का जो interest है, उसका 1 by 4 कर दो, या अलग लग कर दो, ज्यादा सही है इसका 1 by 4, देखो इसका 1 by 4 कितना होगा, 400 रुपए, इसका 1 by 4 करो, 50 रुपए, ठीक है, ये भी होगा 1 by 4 कितना होगा, 50 रुपए, और इसका 1 by 4 करेंगे, तो आएगा 6.25 आ जाएगा, ठीक है, अब देखो पूरा आ गया है, सीधे तीसरे साल का जो interest लग रहा था, उसका 1 by 4 calculate कर लिए, अब add कर लो, देखो कितना हो गया, 34, 34, और 4 कितना हो गया, 36, ठीक है, दिखाई दे रहा है, 16, 16, 32, 32, 34, 38, ठीक है, ये 38, 100 हुआ, अब देखो ये 50, 500 हुआ, यानि 106 हो गया, तो 106 यहाँ पर देखो, add कल, और 0.25, add करेंगे, तो 3906.25, ये exact answer आएगा, बिलकुल exact होगा, कोई भी approximate वाला question नहीं, कि approximate answer ये, लगभव वाले सब गलत होते हैं, ठीक है, तो ये exact calculate, यागर आप calculator से भी करोगे, तो यहीं आएगा, और वो भी पक्का, आपको पता होगा, calculator से भी करोगे, तो time लगेगा, क्योंकि method वालों भी नहीं है, कैसे calculate करते है, calculator हाथ में लिये र answer, समझ में आ गया, चलिए, चलते हैं, next दिख लेते हैं, I hope आपको समझ में आ गया होगा, second है इसका right answer, चलिए next दिख लेते हैं, अब इस type के question को भी हम लोग discuss करते हैं, अभी हम लोग क्या check कर रहे हैं यापे, slab method सीख रहे हैं, compound interest का, अब देखें, दूसरे type के question आया है, यह याद रखेंगा कि आगे code वाला बताना है, तो देखें, यहाँ पर क्या है, एक निश्चित्स राशी जो है, compound interest की rate से 15 वर्स में कितनी हो जाती है, double हो जा रही है, कितने वर्षों में 8 गुना हो जाएगी, अब 8 times कितने year में होगी, यह निकालना है, तो आपको यहाँ method के according अगर हम solve करें, थोड़ा सा basic यहाँ पर दिख लिते हैं, double हो गई है, ठीक है, double हो गई है, तो यहाँ पर formula आपको बता है, P से 2P हो गया, यहाँ एमांट इगल टो P, 1 प्लस R by 100 पावर N, कितने वर्स में, 15 वर्स, यह equation first, ठीक है, कितने वर्स में 8 time हो जाएगा, तो द अब दोनों देखो, यहाँ पर कड़ गया, कड़ गया, यह भी कड़ गया, कड़ गया, ठीक है, इसकी value मालूम हो गई, अब इस 8 को इसके form में chain करो, 8 को लिखेंगे 2 का cube, ठीक है, और आपको यह पता है, 1 प्लस R by 100 पावर N, यह भी क्या है, general method, अब इस 2 की value आपको पता ह है, this 1 है, तो 2 की value यहाँ लिखेंगे, 1 प्लस R by 100 पावर 15, और यह cube आपको पता ही है, cube है, और इसकी value क्या है, 1 प्लस R by 100 पावर N, ठीक है, बेस, बेस, इक्वल होता है, तो पावर क्या होती, इक्वल होती है, तो देखिए, 15, 30, 45, इसका answer क्या है, 45, तो यह क्या था, general method, यह तो आपको भी पता होगा, ना, सीधे-सीधे amount से निकाला गया है, अब इसको देखो, जल्दी करने का तरीका क्या है, कि यह सब upon upon करने की क्या दूरत है, ठीक है, यहाँ देखिए कैसे करना है, कैसे करना है, 15 year में हो गई है double, कितने हो गई है, double हो गई है, two times, कितने वर होगी, 15 साल 8 करो, फिर double हो जाएगी, फिर कब होगी, फिर 15 साल बाद, फिर double हो जाएगी, तो सीधे-सीधे यह करो, 15 साल में double हो रही है, तो अब 15 साल में double हो जाएगी, किसका double, इसका double, यह क्या हैगा, 4, अब दो अब कब होगी, इसका double हो जाएगी, तो double करो, 15 साल में again double सोला सब यहां पर खूछा जाया है आट बिटने भरस में डिखाई दिखाई देरा पैतालीस साल में हो गया अगर आजा से सोला गुना कितने साल में तो इसी में आंसर देखो चुपा हुआँ देखो पूछ Cash कन में हो जाएग एखो,ordan परावी हो बंटिस अगर बंटिस गुना कितने वर्ष में उ vais में और उजाएगी है ठीक है 64 कुना कितने वर्ष में हो जाएगी तो देखो 100 साल में हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना जैसे बताया जा रहा है डबल डबल करते जाओ डबल हो रही है तो 15 साल में डबल अब 30 साल में डबल अब 45 साल में डबल अब 60 साल में डबल तो ऐसे क्या तो आंसर यहां पर क्या होगा 45 यह होगा इसका राइट आंसर ठीक है बात सवन में आगी दूसरा एक और भी कर सकते हो यहां पर पावर कर गए करते हैं लेकिन आप ऐसे ही सिखिए दूसरा जानेंगे अच्छा जान लेंगे देखो यहां पर ऐसे करते हैं 15 साल में हो गई 15 345 हो जाएगा आपको इसके कार्डिंग चेंज करना पड़ेगा फावर में ठीक है इससे भी आ जाएगा तो आंसर क्या है 45 चले नेक्स देख लेते हैं ठीक है नेक्स देखते हैं यहां पर तो फटवर देखा जाए अगला अब देखें यहां पर इसको कैसे सॉल किया जा ठीक है टेशन मतलो फिर फाइफ यह में देखो डवल है 16 टाइम कितने यह में हो जाएगा ठीक है अब आप समझ लीजे पांच-पास साल में हो रहा तो पांच-पास साल यहां पर एड करो फाइफ यह में डवल अपका बोगा टैनियर में होगा अब कब होगा फिप्टीन ऐसके बाद TWieंटी में होगा ठीक है फिर उसके बाद 25 एर में होगा फिर उसके बाद 30 में हो जाएगा ठीक वह इसलिए समझा रहें आपको पूरा कि कि जहां तक दिया हो वहीं पे करके रूप जो याले इससे क्या होगा पूरा वेलू पता चल जाएगी अब क्यों अब दो का ड़ल 4 चार का डवल 8 दर्वल 16 का लगर कितना होगा 32 22 kg सोडो जाएगा अब पूरा अंसर आ गया, अब जो पूछा जाला दिख लो, 16 गुना कितने वर्ष में, तो 16 यहर में होगा, 20 साल में, तो अंसर आपका यहां भी दिखो, 20 यहर हो जाएगा, तो I hope आपको यह method समझ में आ गया होगा, अच्छा भी लगा होगा, तो try करिएगा, ठीक है, तो cut, तो अभी तक इस tap के question को आपने सीखा, तो आपको पताईए किसका अंसर क्या होगा, 20 यहर, इसी tap के एक और सवाल करते हैं, फिर उसके बाद आगे बताएगे, फिराल यहां पर देख लिएगे, next type के question की बात करें, तो next type का question देख लिया, जया है, तो आप देखेंगे यहाँ पर, cut करो, cut करो, दुखो, वहीं से आते हैं फिर, चले इसी type के question को आगे भी देखते हैं, इसका अंसर तो आपको पताई चल गया, कि यह है 20 year, ठीक है, तो next वाला दिख लिएते हैं, नेक्स वाले question पर discuss करते हैं जल्दी से, इसका method फिर सिखिए, अब यह तीन verse में दिया जा रहा है, तीन verse में क्या हो रहा है, तो कितने वर्षों में यह 27 गुना हो जाएगा, तो आपको पता है, यह 3 year में हो जाता है, 3 time, कितना हो रहा है, 3 times, ठीक है, यह हो गया, 6 साल में, फिर 9 साल में, फिर 12 साल में होगा, ठीक है, फिर अगेन 12 में 3 add करो, तो यह हो जाएगा, 15 साल हो जाएगा, समझ में आ रहा है बात, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, 3 time हो रहा है, तो इसका मतलब 3 time का मतलब क्या होगा, तीन गुना करो, 3 थी थी जा, 9, 9 थी जा, 27, फिर 27 थी जा, कितना होगा, 81, 81 थी जा, फिर 3 बार करो, तो 243 होता है, अब दोब पूरा यहाँ पर clear हो गया, कैसे करना है, 27, 27 गुना कितने वर्ष में होगा, 9 यह में होगा, तो answer आपका क्या हो जाएगा, 9 यह होगा, इसका right answer, तो I hope आपको यह बात सौन में आगे, कि इस type के question को करते कैसे हैं, ठीक है, चली, आज के लिए बस इतना ही, इसी को मागे बढ़ाते हैं, और आगे वाले session में, आपको अच्छी धमागेदा trick मिलेगी, ठीक है, cut, तो इसी type के question को आगे, आगे हम discuss करेंगे, तो I hope आपको यह बात सौन में आगे होगी, compound interest क्या होता है, simple interest क्या होता है, और किस type के question को मैंने, slab method से कैसे बताया, यह भी आपने सीखा, तो I hope आप आप लोग practice जबर्दस बढ़ियें तरीके से करेंगे, और बहुत ही अच्छी trick आगे वाले session में जरूर देखिएगा, तो आज के लिए बस इतना ही, okay, all the best, तो इसी type के question को हम आगे भी discuss करेंगे, I hope आपने अच्छी तरह समझा, और इसकी practice भी करेंगे, तो आज के लिए बस इतना ही, okay, तो अभी तक आपने यहां पे सीखा, कि compound interest क्या होता है, compound interest का slab method क्या है, तो I hope आप लोग को अच्छी तरह समझ में आया होगा, और इसकी practice भी करेंगे, तो आज के लिए बस इतना ही, okay, all the best,